This video is not sponsored. दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको Alice Blue demat account में नॉमिनी ऐड करके दिखाने वाला हूं। सेबी ने डीमैट एंड ट्रेडिंग अकाउंट में नॉमिनी ऐड करना अनिवार्य कर दिया है। अगर आप नॉमिनी ऐड नहीं करेंगे तो एक्सचेंज की तरफ से आपके डीमैट अकाउंट को फ्रीज कर दिया जाएगा, यानी कि इनएक्टिव कर दिया जाएगा। तो चलिए फटाफट से नॉमिनी ऐड करना सीख लेते हैं। मैं आपको Alice Blue की मोबाइल ऐप के द्वारा नॉमिनी ऐड करके दिखा रहा हूं। Alice Blue मोबाइल ऐप को ओपन करेंगे, इसमें यूजर आईडी एंटर करके लॉगिन करेंगे। अब यहाँ पासवर्ड एंटर करके लॉगिन करेंगे। यहाँ डेट ऑफ ईयर एंटर करेंगे। इसके बाद आपके Alice Blue अकाउंट में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पर एक ओटीपी कोड सेंड कर दिया जाएगा। उस ओटीपी कोड को यहाँ एंटर करेंगे। ओटीपी एंटर करते ही आप अकाउंट में लॉगिन हो जाएंगे। नीचे राइट साइड में एक प्रोफाइल का आइकन दे रखा है, आपको इस पे क्लिक करना है। इसके बाद सेटिंग्स ओपन हो जाएगी। यहाँ पर आपको बोट का ऑप्शन मिलेगा, इस पे क्लिक करना है। इसके बाद आप वेब पेज पर रीडायरेक्ट हो जाएंगे और आपके सामने इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। अब आपको थ्री लाइंस पर क्लिक करना है। यहाँ कुछ ऑप्शन आ जाएंगे। आपको यूजर आईडी के सामने दिए डाउन एरो पर क्लिक करना है। अब my account पर क्लिक करेंगे। यहाँ आपके डीमैट अकाउंट की डिटेल आ जाएगी। पेज को स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको पर्सनल, बैंक डिटेल्स, सेगमेंट और नॉमिनी का ऑप्शन मिलेगा। आप नॉमिनी ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको लिखा मिलेगा I wish to nominate, no और यस। अगर आप किसी भी व्यक्ति को नॉमिनी नहीं बनाना चाहते हैं तो आप नो ऑप्शन को चूज करके सेंड रिक्वेस्ट पर क्लिक करके आगे बढ़ सकते हैं। और नॉमिनी ऐड करने के लिए आपको यहाँ टैप करके यस करना है। इसके नीचे नॉमिनी वन, नॉमिनी टू और नॉमिनी थ्री ये ऑप्शन आ जाएंगे। आप इसमें मैक्सिमम थ्री नॉमिनी ऐड कर सकते हैं। नॉमिनी टू और नॉमिनी थ्री ऑप्शनल है। अगर आप एक से अधिक नॉमिनी ऐड करना चाहते हैं तो आप नॉमिनी टू और नॉमिनी थ्री में ऐड कर सकते हैं। पहला नॉमिनी ऐड करने के लिए नॉमिनी वन के सामने दिए डाउन एरो पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ नॉमिनी की डिटेल डालेंगे। सबसे पहले यहाँ नॉमिनी का पूरा नाम डालेंगे। यहाँ से रिलेशनशिप सेलेक्ट करेंगे, नॉमिनी का आपके साथ क्या रिश्ता है। इसमें नॉमिनी का पूरा एड्रेस डालेंगे। यहाँ पिन कोड डालेंगे, इसमें स्टेट डालेंगे, इसमें सिटी डालेंगे। यहाँ नॉमिनी का मोबाइल नंबर एंटर करेंगे। यहाँ नॉमिनी की एक ईमेल आईडी एंटर करेंगे। यहाँ नॉमिनी का पैन नंबर डालेंगे। यहाँ नॉमिनी की डेट ऑफ बर्थ डालेंगे जैसे कि उसके पैन कार्ड पर है। यहाँ शेयर परसेंटेज डालेंगे। अगर आप एक ही व्यक्ति को नॉमिनी बना रहे हैं तो यहाँ पूरा हंड्रेड परसेंट डालेंगे। अगर आप दो या तीन व्यक्ति को नॉमिनी बना रहे हैं तो हंड्रेड परसेंट को उनके बीच में डिवाइड करना है, यानी कि आपको हंड्रेड परसेंट में से ही नॉमिनी बनाना है। जैसे कि अगर आप दो व्यक्तियों को नॉमिनी बना रहे हैं, या तो आप दोनों को फिफ्टी फिफ्टी परसेंट के लिए नॉमिनी बना सकते हैं, या एक व्यक्ति को साठ परसेंट और दूसरे को चालीस परसेंट के लिए नॉमिनी बना सकते हैं, या एक को सत्तर परसेंट और दूसरे को तीस परसेंट के लिए नॉमिनी बना सकते हैं। कहने का मतलब यही है कि हंड्रेड परसेंट में से ही डिवाइड करना है।
ये पूरी तरह से आपके ऊपर डिपेंड करता है आप किस व्यक्ति को कितने परसेंट के लिए नॉमिनी बनाना चाहते हैं। हम एक ही व्यक्ति को नॉमिनी बना रहे हैं, इसलिए हमने यहाँ हंड्रेड परसेंट एंटर किया है। इसके बाद यहाँ से नॉमिनी का एक डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करना है I D proof के लिए। आप इनमें से कोई भी डॉक्यूमेंट सेलेक्ट कर सकते हैं। आपने ऊपर जो डॉक्यूमेंट सेलेक्ट किया है उसे यहाँ पर अपलोड कर देंगे। या तो आप कैमरे पर क्लिक करके डायरेक्ट फोटो क्लिक करके अपलोड कर सकते हैं, या आपने पहले से डॉक्यूमेंट की फोटो क्लिक करके फोन में रखी हुई है तो आप फाइल्स में जाकर उसे अपलोड कर सकते हैं। अगर आप दूसरा नॉमिनी भी ऐड करना चाहते हैं तो नॉमिनी टू पर क्लिक करके इसी तरह से डिटेल फिल करनी है। फिलहाल हमें एक ही नॉमिनी ऐड करना है। इसके बाद डिटेल को सबमिट कर देंगे। सबमिट करते ही आपके मोबाइल पर एक सिक्योरिटी कोड सेंड कर दिया जाएगा, जिसे यहाँ पर डालकर सबमिट कर देंगे। अब आपको साइन now पर क्लिक कर देना है। आपके सामने एन एस डी एल का पेज ओपन हो जाएगा। अब आपको आधार ई साइन करने होंगे। इस चेकबॉक्स में टिक करके यहाँ अपना आधार नंबर डालेंगे। ध्यान रहे यहाँ नॉमिनी का नहीं, अपना खुद का आधार नंबर डालना है। आधार नंबर डालकर सेंड ओ टी पी पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है उस पर एक ओ टी पी कोड सेंड हो जाएगा। उस ओ टी पी कोड को यहाँ डालकर वेरीफाई ओ टी पी पर क्लिक करेंगे। आपके ई साइन कंप्लीट हो चुके हैं। अड़तालीस घंटे के अंदर ईमेल के द्वारा आपको अपडेट कर दिया जाएगा। नॉमिनी अपडेट हुआ है या नहीं हुआ है ये चेक करने के लिए आपको फिर से नॉमिनी ऑप्शन में जाना है। जब आपका नॉमिनी ऐड हो जाएगा तो यहाँ पर उसकी डिटेल शो होने लग जाएगी। क्योंकि नॉमिनी ऐड करने की रिक्वेस्ट हमने अभी की है इसलिए ये प्रोसेस में है। तो इस तरह से आप Alice blue demat account में नॉमिनी ऐड कर सकते हैं। इस वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिए, शेयर करिए और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन पर जरूर क्लिक करिएगा, जिससे कि आपको हमारी आने वाली हर एक न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। Thanks for watching this video.